गुड मॉर्निंग, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम bhagyam में। और bhagyam के इस विशेष सेगमेंट में जहां पर आप और हम हर रोज़ ऑरेकल कार्ड के थ्रू और Tarot Card के थ्रू जान पाते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है, आज के दिन हमें किस तरह से अपने डिसीजंस को लेना चाहिए, कैसे अपनी परिस्थिति से ओवरकम करना चाहिए और हमारे रिएक्शंस क्या होने चाहिए, ये सब कुछ हम जान पाते हैं एक से लेकर नौ मूलांक तक की रीडिंग में। तो कौन सी होगी आपकी रीडिंग, यदि आपको नहीं पता एक एग्जाम्पल देती हूँ। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 22 यानी कि 22, तो दो और दो को जोड़ेंगे, जोड़ आता है नंबर चार, वही होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 1 जून 2024। आज की तारीख नंबर एक, जिसके स्वामी है प्लैनेट सूर्य। सूर्य की ऊर्जा है, बहुत पावरफुल एनर्जी है। तो क्या इंपैक्ट होगा एक से लेकर नौ मूलांक तक के जातकों पर, आज हम जानेंगे। लेकिन पिछले कुछ एपिसोड से निरंतर हम बात कर रहे हैं एंजल नंबर्स की, और आज मैं आपको बताने वाली हूँ अगर आपको लगातार टू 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 दिखाई देता है उसका क्या मतलब है। अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन में देखेंगे या फिर टीवी पे देखेंगे, चलते फिरते रास्ते में अगर आपकी नज़र सिर्फ टू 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 पे पड़ रही है, उसका मतलब है कि डिवाइन आपको कह रहा है, ब्रह्मांड कह रहा है, भरोसा रखिए, हड़बड़ाइए नहीं। Faith, have faith. Two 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 means have faith. बिल्कुल भरोसा रखिए कि जो भी आपकी इच्छा है, जो आपकी मनोकामना है, जो आप करना चाहते हैं वो अवश्य ही पूर्ण होगी और आप बिल्कुल उस मार्ग पर ही आगे बढ़ रहे हैं। तो परमात्मा पर और खुद पर भरोसा रखिए, ठीक है। तो आइए दोस्तों, बिना देर किए हम शुरुआत करते हैं हमारे आज के एपिसोड की, और हम जानते हैं कि मूलांक एक के लिए हमें आज यानी कि 1 जून 2024 को क्या गाइड किया जा रहा है। तारीख भी है एक और मूलांक भी है एक, और हमें डिवाइन आज गाइड कर रहे हैं। लेजीनेस का कार्ड है, लकी नंबर है आपका नंबर नौ। आपको कहा जा रहा है आज आपको आलस्य का त्याग करना है, क्योंकि अगर आपने ऐसा नहीं किया तो बहुत ही महत्वपूर्ण अवसर को आप खो सकते हैं। कहा जाता है ना कि काल करे सो आज कर और आज करे सो अब, वही आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन की एनर्जीज को आपको बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना है, बल्कि इस ऊर्जा का सदुपयोग करना है, क्योंकि महत्वपूर्ण जो कार्य हैं वो आप कंप्लीट कर लें। और स्पष्ट कहा जा रहा है आलस्य का त्याग करें, विशेष तौर पर अगर आप किसी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षा या फिर इंटरव्यू के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 1 जून 2024 के लिए। और मूलांक दो के लिए हमें कहा जा रहा है अलोननेस का कार्ड है, लकी नंबर है आपका नंबर नाइन और आपको कहा जा रहा है कि बहुत कुछ आज आपको अकेले कंप्लीट करना पड़ेगा। एक तरीके का टास्क है, भीतर से बहुत अकेलापन महसूस करेंगे, समझ नहीं पाएंगे कि क्या करना है क्या नहीं करना है। तो आपको डिवाइन क्या गाइड कर रहे हैं, वास्तव में अकेला होना अकेलापन नहीं है, बल्कि आपको कहते हैं ना कि अपने आप से कनेक्ट होने का मौका मिलेगा। और जब हम अकेले किसी टास्क को पूरा करते हैं तो उसका रिजल्ट बहुत अच्छा होता है, ठीक है। प्रकाश इसमें नज़र आ रहा है, यानी कि आज का दिन जो भी चैलेंज आपके समक्ष है, आज के दिन जो भी कुछ आपके साथ होगा ना, वो आपको प्रकाश की ओर लेके जाएगा, एक लाइट की ओर लेके जाएगा, आपको आगे बढ़ाएगा। इसलिए घबराने की या डरने की ज़रूरत नहीं है। परमात्मा पर भरोसा रखें, अपने टैलेंट पर भरोसा रखें और आगे बढ़ें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं, आज 1 जून 2024 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमको कहा जा रहा है, सौरों का कार्ड है, लकी नंबर है आपका नंबर नाइन और कहा जा रहा है कि आज के दिन किसी प्रकार का कोई बैड news आपको आज मिल सकती है। और आपको ये भी कहा जा रहा है कि कोई महत्वपूर्ण डिसीजन आज आपको नहीं लेना है, कहीं महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट आपको आज नहीं करना है, बिना सोचे समझे भी आपको किसी पर भरोसा नहीं करना है। तो कुल मिला के आज का जो दिन है बहुत शांतिपूर्ण तरीके से आज आप अपना पूर्ण करें। अपने इष्ट देव के कवच का पाठ आज आप अवश्य करें और मन में निरंतर उनको ध्याते रहें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं, आज 1 जून 2024 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमको कहा जा रहा है, कहा जा रहा है टर्निंग इन का कार्ड है, लकी नंबर है आपका नंबर चार और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको ना दूसरों को कंपेयर नहीं करना है, दूसरों के साथ बिल्कुल भी अपना कंपैरिजन ना करें और साथ ही साथ उन्हें जज ना करें। कोई व्यक्ति क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है, कैसे कर रहा है, this is none of your business. आपको क्या करना है, आज आपको पूरा ध्यान खुद पर फोकस करना है। आज के दिन आपको अपनी, कहते हैं ना, अपनी स्ट्रेंथ को बढ़ाइए, अपने पावर को बढ़ाइए, अपने टैलेंट पर ध्यान दीजिए, खुद को बेटर बनाइए, अपने ट्रांसफॉर्मेशन पे काम कीजिए। तो आज के दिन आपको खुद को बेटर बनाने को काम में लेना है। जैसे कि हम लोग जब मोबाइल का सॉफ्टवेयर अपडेट करते हैं, ठीक वैसे ही आपको अपना सॉफ्टवेयर अपडेट करना है। क्या कर सकते हैं, कोई नई स्किल सीख सकते हैं, ठीक है, अपनी कमियों को देख सकते हैं, उसके ऊपर काम कर सकते हैं, स्वाध्याय कीजिए और आगे बढ़िए। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक पाँच के लिए हमें परमात्मा आज यानी कि 1 जून 2024 को वो क्या गाइड कर रहे हैं। और मूलांक पाँच के लिए हमको कहा जा रहा है द लवर्स का कार्ड है, लकी नंबर है आपका नंबर छः और कहा जा रहा है कि आज का जो दिन है वो प्रेम प्रसंग का है। आज के दिन आप जिन्हें प्रेम करते हैं या जो लोग आपसे प्यार करते हैं उनके साथ आपको एक बहुत अच्छा वक्त बिताने का मौका मिलेगा। तो कुल मिला के आज के दिन अपने आप को पूरी तरह से चेरिश कीजिए और आज के दिन को एंजॉय करें। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक 6 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं, यानी कि 1 जून 2024 के लिए। और मूलांक 6 के लिए हमको कहा जा रहा है, पेशेंस का कार्ड है, लकी नंबर है आपका नंबर 7। आज के दिन आपको धैर्य रखना है। किसी भी कार्य की जब हम शुरुआत करते हैं या किसी कार्य को आगे बढ़ाते हैं तो हड़बड़ाना नहीं चाहिए। चीज़ें आपकी आगे बढ़ चुकी हैं, आप बिल्कुल सही मार्ग पे जा रहे हैं, लेकिन आपकी हड़बड़ी ही आपके लिए जो है ना डिफीट का कारण बन सकती है। आज के दिन धैर्य से काम लेना है, कम्युनिकेशन, अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना है, किसी चीज़ से आपको जेलेसी नहीं करना है, वो एक कहते हैं ना चिढ़ना या इस तरह का बर्ताव नहीं करना है, बल्कि बहुत शांत भाव से सही समय का इंतज़ार करना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक 7 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं, आज 1 जून 2024 के लिए। और मूलांक 7 के लिए हमको कहा जा रहा है, फिर से कार्ड रिपीट हुआ है, पेशेंस का कार्ड है, आपका लकी नंबर है नंबर 7। और आपको कहा जा रहा है कि किसी भी महत्वपूर्ण कार्य को करने से पहले थोड़ा सा धैर्य रखना आवश्यक होता है। किसी भी चीज़ में हड़बड़ी आपको आज नहीं मचानी है। तो आपको स्पष्ट कहा जा रहा है कि हड़बड़ा के अगर काम करेंगे तो अपना नुकसान आप कर बैठेंगे, तो धैर्य से कोई भी कार्य करें। साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि बिना सोचे समझे कहीं कागजात पे या महत्वपूर्ण दस्तावेजों पर सिग्नेचर ना करें, बल्कि सही समय का इंतजार करें। राइट इन्फॉर्मेशन के साथ अगर आप आगे बढ़ेंगे तो ग्रोथ होगी। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक 8 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं, आज 1 जून 2024 के लिए। और मूलांक 8 के लिए हमें गाइड किया जा रहा है क्लिंगिंग टू द पास्ट. आपको कहा जा रहा है लकी नंबर है आपका नंबर 5। और आपको कहा जा रहा है कि जो बीत गई सो बात गई, यानी कि जो हो गया है उसकी तरफ ध्यान देना बंद करें, बल्कि आज के दिन को बेहतर बनाएं सो that आपका भविष्य अच्छा हो। आपको कहा जा रहा है कि आज की तरह बहुत ज़्यादा पास्ट में उलझे रह सकते हैं, लेकिन ऐसा करना आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। तो किसी भी तरह से आपको अपने पास्ट में नहीं उलझ के रहना है, बल्कि आपको अपने फ्यूचर पे फोकस करना है। आप जो करना चाहते हैं उनकी आपको तैयारियाँ करनी है और बिल्कुल भी पास्ट में ना रहें, क्योंकि पास्ट की एनर्जी आज आपको कुछ नहीं करेगी, बल्कि दुख पहुंचा सकती है या एंजाइटी दे सकती है या फ्रस्ट्रेट आपको कर सकती है, तो एंगर बना रह सकता है। तो बेटर है पास्ट में ना उलझें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक 9 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं, आज 1 जून 2024 के लिए। और मूलांक 9 के लिए हमको कहा जा रहा है शेयरिंग का कार्ड है, आपका जो लकी रंग है वो है रंग लाल। और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको अपनी नॉलेज को, अपनी चीज़ों को आज आपको लोगों के साथ शेयर करना चाहिए।
आज के दिन अगर आप अपनी किसी भी चीज़ को रोकते हैं तो वो चीज़ें बिल्कुल भी ठीक नहीं हैं। आज प्रयास कीजिए कि आप अपनी खुशियों को लोगों के साथ शेयर कर सकें। आप अगर किसी तरह से अबंडेंट हैं तो उस अबंडेंस को लोगों के साथ शेयर कर सकें। कुल मिला के आज कोई भी धर्म का कार्य अवश्य करें जहां पर परमात्मा से आपको कनेक्ट होने का मौका मिले या परमात्मा की बनाई इस सृष्टि से। आपका दिन शुभ हो। तो दोस्तों ये थी हमारी रीडिंग आज एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। मैं मिलूंगी आपसे हमारे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।